So hi guys, this side and watching educative vk. आज की इस वीडियो में बात करेंगे यार मॉडर्न education system और indigenous education system के बारे में। मुझे पता है कि आपको बहुत को पता नहीं होगा इसके बारे में, तो प्लीज़ इसे लास्ट तक इस वीडियो को देखना। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, जिस इंटरेस्टिंग वीडियो है लास्ट तक देखना। और वीडियो शुरू होने के पहले यार प्लीज़ सब्सक्राइब के बेल बटन को प्रेस कर देना। आपको education related contents, ten twelve board से रिलेटेड कंटेंट्स और बहुत सारे कॉम्पिटिशन एग्जाम का अपडेट इस वीडियो में मिलता ही रहेगा, तो कीप सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला बात करते हैं हम indigenous education system के बारे में। आखिर ये क्या होता है, बहुत कोई आपको पता नहीं होगा। सो indigenous education system उस education system को बोलते हैं जो अंग्रेज के आने से पहले था, जो लॉर्ड मैक्युले के education system के प्रबल करने से पहले था, उसको indigenous education system कहते हैं। सो, हम जैसा कि जानते हैं आज जो इंडिया में education system चलता है, बहुत कोई कोई ये एक्सेप्टेबल है और बहुत कोई इसका अपोज भी करते हैं, बहुत लोग इसे एक्सेप्ट करते हैं और बहुत कोई इसे रिजेक्ट भी करते हैं। तो इसके ऊपर आज डिस्कस करेंगे अच्छा से, क्या पहले का education system अच्छा था कि आपका education system अच्छा है, इसके बारे में अच्छा से जानेंगे। क्या आपको पता है कि जो education system ब्रिटेन ने हमारे ऊपर डाला, वो education system वो ब्रिटेन खुद सिक्सटीन सेंचुरी तक अपने ऊपर नहीं रख पाया था, because sixteen century के पहले उसमें खुद का ही कोई education system था नहीं ब्रिटेन के पास। जब ब्रिटेन ने education system बनाया तो नया education system के हिसाब से एग्जामिनेशन होने लगे, रिजल्ट आने लगा, मार्क्स आने लगे और जो इंटेलेक्चुअल जो नॉलेज का प्रवृत्ति पहले हमारे यहाँ चला आ रहा था वो ख़त्म हो चुका और मार्क्स का प्रवृत्ति आगे आने लग गया। मार्क्स इंटेलिजेंट और नॉलेज के ऊपर भारी पड़ने लग गया और आज भी भारी है यार, मार्क्स के ऊपर में ही सब बात करते हैं। सो, पहले के बारे में बताया जाए तो पहले में theoretical knowledge को कम बोला जाता था, प्रैक्टिकल्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता था। अब वो उल्टा हो चुका है, अब प्रैक्टिकल्स कम है, थ्योरीज ज़्यादा है। सो यार संस्कृत में एक शब्द जिसे करते हैं विद्यार्थी। विद्यार्थी मीन्स स्टूडेंट, आपको पता ही होगा। तो विद्यार्थी का मतलब क्या होता है? विद्या को ग्रैब करने वाला, मीन्स विद्या को हासिल करने वाला। सो संस्कृत में बताया गया है कि विद्या का मतलब ये नहीं होता जो शिक्षा, जो हम लोग ज्ञान जो लेते हैं किताब से, बल्कि वो होता है जिसे हम कैसे अपने जीवन में अप्लाई करें, अपने लाइफ में अप्लाई करके प्रैक्टिकली अपना लाइफ को इन्हांस करें, दैट्स कॉल्ड विद्या। तो इसी इसीलिए हम लोग को विद्यार्थी कहा जाता है। ये संस्कृत का सबसे बड़ा मूल मंत्र है। सो, इससे हम देते हुए बहुत सारा आपको पॉइंट्स बताएंगे जो आपको बताएगा कि ओल्ड एज में जो पुराना indigenous system education system था वो कितना अच्छा था। थोड़ा सा आपको एक आइडिया मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहला पॉइंट में बात करते हैं। उस समय अबाउट सेवन लाख से भी ज़्यादा गांव थे इंडिया में और हर एक गांव में एक स्कूल था जिसे gurukul कहा जाता था। उस gurukul में females as well as males दोनों पढ़ा करते थे, ठीक है। और उनके शिक्षक को मतलब टीचर को क्या बोला जाता था? गुरु बोला जाता था। ये पहला पॉइंट हुआ। सेकंड पॉइंट क्या आता है? सेकंड पॉइंट ये है कि उस स्कूल्स में, वो गुरुकुल्स में एटलीस्ट 18 टू 20 सब्जेक्ट्स पढ़ाया जाता था, जिसमें मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स मीन्स वैदिक मैथमेटिक्स, because India में मैथ्स के लिए बहुत जाना जाता है, ठीक है। उसके बाद रासायनिक विज्ञान मीन्स केमिस्ट्री जो आज हम पढ़ते हैं, एस्ट्रोफिजिक्स हो गया, म्यूज़िक हो गया, आर्ट हो गया, कारीगरी मीन्स हैंडीक्राफ्ट्सिंग सब कुछ होता था, क्राफ्ट्स होता था। उसके बाद और आपका मेडिकल में जो चिकित्सा होता है, चिकित्सक शास्त्र जिसे वो कहते हैं संस्कृत में, उसमें मेडिकल और सर्जरी वो भी बहुत कुछ है। उसको मैं आगे दिखाऊँ कुछ एग्जाम्पल के साथ एविडेंस में जो आपको समझ में आएगा। तो उसके बाद अब इसके बाद वाला पॉइंट में आते हैं, थर्ड पॉइंट में। थर्ड पॉइंट की बात करते हैं। थर्ड पॉइंट ये आता है कि उस समय जो आपका ये क्या बोलता है लिटरेसी रेट था वो बहुत हाई था। उस समय लिटरेसी रेट आपका नहीं भी तो नाइन्टी परसेंट एवरेज था, जो कि आज इंडिया में नाइन्टी परसेंट एवरेज नहीं है। सो चौथा पॉइंट की बात करते हैं। चौथा पॉइंट भी आता है कि वो समय जो आपका स्कूल्स था, जो gurukul था, उन गुरुकुल्स में जो पढ़ाई होता था वो सबके लिए इम्पॉर्टेंट था, वो सबको कंप्लीट करना ही पड़ता था। फाइव इयर्स में लोग जाते थे बच्चे और 21 साल मतलब 21 इयर्स तो वहाँ से पढ़ते थे। उसके बाद जो एक्सपर्टाइज होता था वो लोग यूनिवर्सिटी जाते थे। यूनिवर्सिटी उस समय को विश्वविद्यालय बोला जाता है। फॉर एग्जाम्पल तक्षशिला, नालंदा, उनके बारे में आपने सुना ही होगा। अबाउट सेवन थाउजेंड से भी ज़्यादा उस समय यूनिवर्सिटीज़ थे इंडिया में उस समय के, जिसके जिसका बहुत हर एक यूनिवर्सिटी अपने आप में एक एक्सपर्टाइज था। हर gurukul में both female as well male both का एडमिशन होता था और उस समय मेल ही नहीं फीमेल भी हुआ करती थी, जबकि females as compare to males ज़्यादा हुआ करती थी। सोचो इंडिया में उस समय भी ये पता था कि फीमेल्स को पढ़ाना बहुत ज़रूरी है और फीमेल्स भी पढ़ती थी मेल्स के साथ साथ। फीमेल्स को पढ़ाने वाले फीमेल्स टीचर होते थे, मेल्स को पढ़ाने वाले मेल्स टीचर होते थे। तो ये था उन समय का। और आज के समय में क्या है, आज के समय में बताना पड़ता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, जबकि उस समय सबको पता था यार। लास्ट पॉइंट में आता है, लास्ट पॉइंट ये रहता है कि जो स्टूडेंट्स वहाँ से पढ़ते थे उसके बाद आधा स्टूडेंट जो कि इंटरेस्टेड है वो आगे आने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको पढ़ाते थे और आधा जो स्टूडेंट्स है वो आगे सोसाइटी में जाते थे सर्विस देने के लिए, जो उन्होंने सीखा है उन्हें सबको देने के लिए, जिससे कि वो अपना लिविंग भी कर सके और दूसरों को हेल्प भी कर सके। तो ये था पूरा पूरा सिस्टम। इससे क्या होता, टीचर्स का कभी कमी नहीं होता था, बिकॉज जो आने वाले हैं वही फिर पढ़ाते थे। तो एक चेन सिस्टम का तरह काम करता था। जो एक टीचर ने अगर शुरुआत किया है तो आगे जाके हज़ारों बन जाते थे टीचर। सिस्टम ना टीचर का कमी होता था ना स्टूडेंट्स का कमी होता था, और ये सिस्टम पूरा पूरी चलता था और पूरा पूरी प्रैक्टिकल बेस्ड सिस्टम था और बहुत ही एफिशिएंट था। अब चलिए देखते हैं कुछ evidences जिससे आपको ये पक्का सबूत मिल जाएगा कि यार पहले का जो सिस्टम था ना वो बहुत ही मतलब कड़क था, एक इतना बहुत अच्छा लेवल का था पूरा वर्ल्ड के मुकाबले। उस समय जो वर्ल्ड था उसके मुकाबले इंडिया सबसे बेस्ट था, ये आपको यकीन हो जाएगा। तो सबसे पहला एविडेंस मैं बताता हूँ। पहला नंबर में एविडेंस में ले सकते हो कल्लनाई डैम, जो कावेरी नदी के ऊपर आज भी बना हुआ है, जो कि बना जाता है कि ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाया गया था। वो एक बहुत बड़ा सिविल इंजीनियरिंग का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। उस समय ट्वेल्थ सेंचुरी की वजह से डैम बना हुआ है जो आज तक टिका हुआ है, और आज के बनाए हुए डैम तो टिकते भी नहीं है।
सो, और उसका पैटर्न एक ऐसा है कि उसमें बहुत रिसर्च हो तो पाया गया कि उसका पैटर्न कुछ इस टाइप का बना हुआ है, इसलिए बनाया गया उस प्रेशर डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। सोचो ऐसा टेक्नोलॉजी उस समय तक वो समझ सके थे। दूसरे नंबर में आते हैं टॉयलेट्स। टॉयलेट्स जो आज के हम यूज़ करते हैं, हम लोग जो यूज़ करते हैं आज के घरों में, उस उस समय वैसा टॉयलेट जो कि आप इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय बनाया गया था। इंडस वैली सिविलाइजेशन में पाया गया है कि ऐसा ऐसा टॉयलेट्स मिला है जो कि फ्लशेबल टॉयलेट्स था, और उस समय वो लोग अपने घर के बाहर रखते थे, जो कि आज हम लोग को इंडिया में बताना पड़ता है कि स्वच्छ रहो, हर जगह में टॉयलेट बनाओ, ये बोलना पड़ता है, जबकि इंडिया में बहुत पहले से चला आ रहा था। तीसरे नंबर में आते हैं यार, मेहरौली का जो पिलर है जो दिल्ली में आज भी है, वो आज तक जंग नहीं लगा उसमें, उसमें आज तक जंग नहीं लगा, उसका स्ट्रक्चर इतना बेस्ट है कि आज तक वो टिका हुआ है। उसके बाद चलिए कुछ देखते हैं आपका मेडिकल साइंसेस से रिलेटेड जो कि आपको एविडेंस देगा, और उसका मैथ्स से रिलेटेड जो आपको एविडेंस देगा कि यार बहुत पहले का जो education system बहुत ही अच्छा था। तो अगर मेडिकल साइंसेस में जाए तो उस समय पहले के ज़माने में बहुत सारे सर्जिकल सर्जरीज होते थे। आज जो सर्जरीज माना जाता है, जो सबसे एविडेंस है प्लास्टिक सर्जरी, उस समय पहले के ज़माने में किया जाता था। और भी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करके आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, बोला जाता है कि 200 से भी ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट्स एक आचार्य के पास, जो कि उस समय डॉक्टर, उन समय डॉक्टर का आचार्य कहा जाता उनके पास था, जो कि वो यूज़ करके किसी का सर्जरी या किसी का वो रोग ठीक करते थे। और उस समय मेडिकल साइंसेस जड़ी बूटी में काम करती थी, जो आयुर्वेदा जो आज भी हम लोग के अंदर चला आ रहा है वो यूज़ होता था उस समय। और एलोपैथी वगैरह होम्योपैथी वगैरह का तो कोई नामो निशान ही नहीं था। उससे ही बड़े बड़े रोग ठीक हो जाते थे और बहुत बड़ा बड़ा रोग का भी दवा निकल जाता था उस समय में। सर्जरी सबसे बड़ा बात, सर्जरी उस समय एप्लीकेबल था। उसके बाद आते हैं हम मैथ्स में। सो मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में सबसे बड़ा आपको पता ही होगा, पाई हमारे यहाँ पे डेवलप हुआ था। आर्यभट्ट ने पाई को डिस्कवर किया जो कि 400 एडी में डिस्कवर हुआ। उन्होंने पाई को डिस्कवर करते हुए ये भी बताया कि जो स्टार है क्यों टमटमाता है, वो क्यों चमकता है और वो क्यों लाइट करता है, और लगता है कि वो बिकॉज टमटमाता है बिकॉज रिफ्लेक्शन हमको अभी पता है, बट उन, उन्होंने उनका सिद्धांत पहले ही दे चुका था 400 एडी में ही, बट उनका ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया था, वो उसका उनका बात का प्रसार नहीं हुआ था। उसके बाद आते हैं ज़ीरो। ज़ीरो को ब्रह्मगुप्त ने डिस्कवर किया, ज़ीरो जो कि जानते हैं कितना इंपॉर्टेंट है, उसकी वजह से आज हम कंप्यूटर बना पाए हैं। डेसिमल, नेगेटिव नंबर, ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री बोलते हैं जिसको संस्कृत में ट्रिग्नोमेट्री कहलाया, वो सारा इंडिया में ही डिस्कवर हुआ था। जहाँ तक कि आपको विश्वास नहीं होगा, पाइथागोरस थ्योरम जो है वो भी पहले इंडिया में डिस्कवर हो चुका था। पाइथागोरस जो ग्रीक फिलोसोफर थे, ग्रीक साइंटिस्ट थे, उनसे पहले ही इंडिया में ही पाइथागोरस थ्योरम डिस्कवर हो चुका था, बट इसके बारे में किसी को बताया नहीं गया था, कोई जानता नहीं था, जिसकी वजह से ये जो नॉलेज था इंडिया में ही रह गया। बहुत सारे ऋग्वेद शास्त्र को अगर आप देखोगे, ऋग्वेद, अथर्ववेद, बहुत सारे वेद में आपको मेटल्स का आयन बोल के मेटल्स को बुलाया जाता है, मेटल्स के बारे में वहाँ पे वर्णन है। उन उस वेदों में लिखा है कि मेटल्स क्या थे, जबकि मेटल्स का डिस्कवरी बहुत दिन बाद हुआ था और हमारे वेद में उस समय ही मेटल्स के बारे में दिया गया था, जो कि उस समय पढ़ाया जाता था।
तो आप समझ सकते हो कि ये सर एविडेंट है कि उस समय का जो टेक्नोलॉजी था, भले उस समय कंप्यूटर्स नहीं था, मोबाइल फ़ोन्स नहीं थे, बट उस समय का जो नॉलेज था वो बहुत ही हाई लेवल का था। अब चलिए आज का फैक्ट देखते हैं। आज जो करंट इंडिया में जो फैक्ट चल रहा है वो क्या बताता है आज का करंट इंडिया का education system के बारे में। चलिए कुछ शॉकिंग अपडेट्स देखते हैं, उससे आपको समझ में आया कि यार क्या हो रहा है इंडिया में। सो, आज इंडिया में यार 1.5 मिलियन से भी ज़्यादा स्कूल्स रन कर रहे हैं पूरे इंडिया में। C B S E, I C S E सब कुछ मिला के बोला जाए 1.5 मिलियन से भी ज़्यादा स्कूल्स रन हो रहे हैं। उसके बाद एक आंकड़ा के मुताबिक बोला जाए लिटरेसी रेट अभी इंडिया में एवरेज 75% है, जो कि उस समय से बहुत कम है। उसके बाद आईक्यू लेवल की बात करें तो आईक्यू लेवल में इंडिया सेवेंटी नाइन्थ पोजीशन पे आता है पूरे वर्ल्ड में। पूरे वर्ल्ड के मुकाबले सेवेंटी नाइन्थ पोजीशन में इंडिया रैंक करता है। उसके बाद एक सबसे बड़ा शॉकिंग जो है, जो आप सुनते भी होंगे न्यूज़ में भी बताया जाता है कि जो ग्रेजुएट्स हैं इंडिया में हर साल थर्टी लाख से भी ज़्यादा ग्रेजुएट्स होते हैं, जिसमें से sixty to seventy percentile graduates किसी भी काम करने योग्य नहीं रहते। मतलब कि वो तो ग्रेजुएट हो चुके हैं, रट रट के कुछ भी करके ग्रेजुएट हो चुके हैं, लेकिन काम करने योग्य नहीं, क्योंकि वो ग्रेजुएट तो हो गया लेकिन सीखा कुछ नहीं है। सो ये है education system का जो प्रभाव, जो मार्क्स वाला सिस्टम है ना, उसका ये इम्पैक्ट है, जो मार्क्स वाला कैटेगरी है। सो लास्ट में यही पता चलता है यार कि मार्क्स के पीछे नहीं भागना चाहिए। मार्क्स इंडिया का भी ये प्रवृत्ति रहा है कि मार्क्स के पीछे किसी ने नहीं भागा, मार्क्स के पीछे कोई नहीं, बस efficiency, एप्टीट्यूड, आपका एडेप्टेशन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ज़िंदगी जीना ये सबसे इंपॉर्टेंट है, कितने अच्छे से आप जी सकते हैं और जो आपने सीखा है उसको लाइफ में कैसे इंप्लीमेंट करके आगे आगे बढ़ सकते हैं, प्रॉब्लम्स, नया नया प्रॉब्लम्स जो आएगा उसको सॉल्व कर सकते हैं। सो, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल educative vk को और शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा, बिकॉज ऐसा कंटेंट शायद ही आपको वीडियो में मिलेगा। सो शेयर करना सारे अपने फ्रेंड्स के साथ कि उनको नॉलेज मिले यार पुराने education system के मिला और वो अपने लाइफ को उस समय से कंपेयर कर सके, देख सके कि मैं कहाँ एग्जिस्ट करता हूँ। सो आज के लिए बस इतना ही यार, thanks for watching guys.